तो दोस्तों, आज हम आपके लिए शादियों जैसी टेस्ट वाली Russion Kabab की रेसिपी लेकर आए हैं, लेकिन इसे हम बनाएंगे soya chunks से। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल नई और बिल्कुल डिफरेंट रेसिपी है। एक बार बना लेंगे ना तो स्वाद कभी भूल नहीं पाएंगे। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले हमें पानी को गर्म कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर देखिए पानी को रख दिया है। जैसे ये गर्म होगा इसमें आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डालना है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और अब इसमें डालेंगे हम soya chunks. तो दोस्तों, अगर आप इस रेसिपी को चिकन के साथ बना रहे हैं तो आपको यही सेम प्रोसेस फॉलो करना है। तो यहाँ पर मैंने आधा कप soya chunks डाला है और इसमें अच्छे से उबाल आने तक कुक करना है, ताकि जो हमने नमक, लहसुन अदरक और जो गरम मसाला डाला है ना, उसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर इस soya chunks में आएगा। तो ये देखिए दोस्तों, अच्छे से इसमें उबाल आ चुकी है। इसे आधे घंटे के लिए रखकर फिर इसे का पूरा पानी हमें निकाल देना है। अच्छे से स्क्वीज़ करके निकालना है ताकि ये जो soya chunks है वो अच्छे से ड्राई हो जाए। और फिर हमें इसके इस तरीके से छोटे छोटे पीसेस करने हैं, इसके रेशे अलग करने हैं। जैसे हम Russion Kabab बनाते वक्त चिकन के रेशे बनाते हैं ना, बिल्कुल हमें soya chunks के करने हैं। और इसमें अभी भी थोड़ा मॉइस्चर है तो हमें इसे ड्राई भी करना है। तो यहाँ पर soya chunks के छोटे छोटे पीसेस हो चुके हैं, आप देख सकते हैं बिल्कुल ये चिकन जैसा ही दिख रहा है, लेकिन ये soya chunks है। चलिए अब हमें लेना है कढ़ाई, इसमें वन टेबल स्पून butter डालना है। साथ ही हमने बारीक कटा हुआ लहसुन और बारीक कटा हुआ अदरक डाला है। इसे स्किप मत कीजिएगा, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और Russion Kabab में बाकी कोई ज़्यादा मसाले नहीं पड़ते हैं, बिल्कुल एक माइल्ड क्रीमी फ्लेवर होता है जो बहुत बहुत टेस्टी लगता है। अब देखिए इसका कलर जो है वो थोड़ा सा चेंज हो चुका है। अब इसमें डालना है soya chunks, क्योंकि इसके अंदर काफ़ी सारा मॉइस्चर होता है, पूरा मॉइस्चर स्क्वीज़ करने के बाद भी नहीं निकलता है, तो हमें इसे ड्राई करना है। और अगर आप बटर और गार्लिक जिंजर के साथ इसे थोड़ा फ्राई करेंगे ना तो इसका स्वाद बढ़ भी जाएगा और ये अच्छे से ड्राई भी होगा। तो दोस्तों, ये जो कबाब है ना, बिल्कुल शादियों में जो चिकन Russion Kabab बनते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही स्वाद आएगा। और जब आप इसे खाएंगे ना, किसी को यकीन नहीं होगा कि ये सोयाबीन से बने हैं। ज़बरदस्त लगते हैं, इसे बनाकर ज़रूर देखिएगा। अच्छे से फ्राई करने के बाद यहाँ पर मैंने खूब सारी सब्जियाँ ली है, जिसमें मैंने गाजर, शिमला मिर्च तीन तरह की, पत्ता गोभी, गाजर लिया है। और दोस्तों, आपके पास जो सब्ज़ी हो आप ले सकते हैं। इसमें मैंने थोड़ा सा नमक डाला है और इसे अब हमें फ्राई करना है। दोस्तों, आप सिर्फ पत्ता गोभी, गाजर और सिर्फ हरी शिमला मिर्च के साथ भी इसे बना सकते हैं।
तो अब दोस्तों इसे आपको ओवर कुक नहीं करना है, बस सब्जियों को थोड़ा सा ही सॉफ्ट करना है, क्योंकि इस सब्जियों का फ्लेवर ही इसके इस कबाब के अंदर बहुत अच्छा लगता है। अब जैसे ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा, हमें इसे थोड़ी देर ठंडा करना है, तो इसे हम निकाल लेते हैं। और इसी सेम कढ़ाई में ही हमें लेना है वन टेबल स्पून बटर। अब हम बनाएंगे वाइट सॉस और इसके अंदर हमें दो टेबल स्पून मैदा डालना है। तो दोस्तों जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं मुझे बताइए कि किसे वाइट सॉस पास्ता पसंद है। जिन्हें वाइट सॉस पास्ता पसंद है ना, उन्हें ये कबाब बहुत पसंद आएगी, क्योंकि इसमें वाइट सॉस का ज़बरदस्त फ्लेवर आता है। अब देखिए जो बटर है, जो मैदा है, वो अच्छे से मिक्स हो चुका है और मैदे को थोड़ा सा भून लेना है। इसके बाद गैस की फ्लेम धीमी करके हमें एक कप दूध डालना है और इसे लगातार चलाते हुए मिक्स करना है, वरना इसमें लम्स पड़ सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद जैसे जैसे आप इसे पकाएंगे ये गाढ़ा होने लगेगा और इसे आपको लगभग छः से सात मिनट के लिए पकाना है। और दोस्तों अब इसमें हमें थोड़ा सा नमक डालना है, क्योंकि बटर में भी नमक होता है, तो आपको थोड़ा ही नमक डालना है और इसे अच्छे से मिक्स करना है। ये आपकी वाइट सॉस बनकर तैयार हो चुकी है। आप इसमें पास्ता डालकर इसका वाइट सॉस पास्ता भी बना सकते हैं। अब दोस्तों हमें सॉस को थोड़ी देर ठंडा करना है और दूसरी तरफ लेना है हमें आलू। तो मैंने चार मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं जिसे मैंने उबाल लिया है और अब हमें इसे मैश कर लेना है। अच्छे से मैश करिएगा क्योंकि इसमें कोई भी टुकड़े नहीं रहने चाहिए। और जैसे ये मैश हो जाएगा हमें इसमें ये ठंडी सब्जियां डाल देनी है जिसे हमने फ्राई करके रखा है। चलिए सब्जियां डाल देने के बाद हमें इसमें वही वाइट सॉस डालनी है, लेकिन देखिए ये अच्छे से ठंडी हो चुकी है। ठंडा होने के बाद ये थोड़ा सा थिक हो जाता है, गाढ़ा हो जाता है। और अब इसमें हमें बाकी की चीज़ें डालनी है। तो मैंने यहाँ पर हरी मिर्च डाली है। वैसे इसमें हरी मिर्च नहीं डालती है, लेकिन मैंने इसे थोड़ा स्पाइसी बनाने के लिए डाला है। थोड़ा सा ही नमक डालना है आपके टेस्ट अकॉर्डिंग। थोड़ी सी डालेंगे हम काली मिर्च का पाउडर और chilli flakes. अगर chilli flakes नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। और आधा कप हमने हरा धनिया डाला है और इसे मिक्स कर लेना है। दोस्तों काफ़ी सारे लोगों को ना इसका शेप देने में थोड़ी सी दिक्कत होगी क्योंकि इसमें वाइट सॉस हमने डाली है। तो अगर आपको ये जो मिश्रण है थोड़ा सा स्टिकी लगे या थोड़ा सा सॉफ्ट लगे तो आप इसके अंदर थोड़ा सा ब्रेड क्रम्ब डाल सकते हैं। देखिए ये जो मैंने टिप्स बताई है ना, बहुत सारे लोग इस बातों को समझते नहीं हैं और उन्हें शेप देने में दिक्कत होगी जिससे वो कबाब अच्छे से नहीं बना पाएंगे। इसके लिए मैंने इसमें ब्रेड क्रम्ब डाला है। वैसे ब्रेड क्रम्ब इसमें नहीं डालते हैं, तो इस बात को ध्यान रखते हुए अगर आपका मिश्रण थिक है, गाढ़ा है, तो आपको ब्रेड क्रम्ब डालने की ज़रूरत नहीं है, वरना थोड़ा सा ब्रेड क्रम्ब डालकर इसे एक घंटे के लिए फ्रिज में रखिए ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए और आपको इसे शेप देने में आसानी हो।
अब दोस्तों हमें इसे शेप देने के लिए हाथों पे थोड़ा सा तेल लगाना है। और देखिए यहाँ पर जैसे शादियों में जो Russion Kabab बनते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही हमें इसे शेप देना है। बिल्कुल थोड़े से पतले पतले और ओवल शेप में इसका शेप बनाना है। और दोस्तों थोड़ी सी सब्जियों और थोड़े से आलू से ना आज हम बिल्कुल 18 से 19 कबाब रेडी कर लेंगे। और इस तरीके से शेप देने के बाद मैदे और कॉर्नफ्लोर के घोल में, जिसे हम स्लरी कहते हैं, उसे में डिप करना है। तो आपको कॉर्नफ्लोर और मैदे को बस पानी में घोल लेना है और इसकी इस तरीके से स्लरी बनानी है और इसे हमें सेवई में कोट करना है। अच्छे से कोट करिएगा, कोई भी जगह छूटनी नहीं चाहिए। और कोट करने के बाद आपको सारे कबाब रेडी करने हैं। इस कबाब को आप बनाकर एक महीने तक फ्रीज़र में स्टोर कर सकते हैं। और दोस्तों जब आप इस कबाब को बनाएंगे ना तो इस रमज़ान में आप दो से तीन बार पक्का इसे बनाएंगे, क्योंकि ये बहुत टेस्टी बनते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने इसी तरीके से ये सारे कबाब रेडी कर लिए हैं दोस्तों, जो बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही क्रीमी लगते हैं। तो इसे एक बार घर पर ट्राई ज़रूर ज़रूर करिएगा। चलिए अब इसके लिए हम चटपटी सी चटनी, कबाब वाली चटनी बनाते हैं जो रेस्टोरेंट में बनती है। तो मैंने यहाँ पर हैंडफुल coriander लिया है, थोड़ा सा डालेंगे पुदीना, साथ ही मैंने यहाँ पर कच्ची कैरी ली है, अगर आपके पास नहीं है तो आप नींबू का रस डालिए। थोड़ा सा हमने लहसुन की कलियाँ, छोटे टुकड़े अदरक का और तीन हरी मिर्च डाली है। साथ ही इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा जीरा, नमक हमारे स्वाद अनुसार और शक्कर ज़रूर डालिएगा, क्योंकि रेस्टोरेंट में खट्टी मीठी ही कबाब वाली चटनी होती है। और मैंने पीसने के लिए दही डाला है, पानी नहीं डाला है। और ये हमारी कबाब चटनी रेडी है जो रेस्टोरेंट स्टाइल है और इस कबाब के साथ बहुत अच्छी लगती है। चलिए अब हमें कबाब को फ्राई करना है। तो तेल को अच्छे से गर्म कर लीजिएगा दोस्तों, अच्छे गर्म तेल में आपको इसे फ्राई करना है। फ्राई करने के लिए ज़्यादा समय नहीं लगता है। और हाँ दोस्तों, अगर आप रमज़ान में बना रहे हैं तो इसे आप सुबह बनाकर शाम को फ्राई करेंगे तब भी चलेगा। ये देखिए दोस्तों कितने क्रिस्पी बने हैं, लाजवाब लगते हैं दोस्तों। यकीन मानिए आप इसे ट्राई करेंगे ना तो आप भी कहेंगे कि बहुत ही कम खर्च में बहुत ही जानदार रेसिपी है। आप देख सकते हैं ये जो सेवई थी फ्राई होने के बाद कितनी क्रिस्पी हो चुकी है और अंदर का जो टेक्सचर है बहुत ही क्रीमी है। तो दोस्तों जब आप इसे बनाएंगे ना तो हर बार चिकन वाले Russion Kabab भूल जाएंगे और यही कबाब बार-बार बनाएंगे। बनाकर ज़रूर देखिएगा। सेकेंड बैच भी हमने फ्राई कर लिया है और ये हमारे कबाब रेडी हो चुके हैं। इसे मैं तोड़ कर भी दिखाती हूँ, काफ़ी गर्म है। देखिए ऊपर से ये जो
लेयर है बहुत ही क्रिस्पी है, अंदर से क्रीमी है, साथ ही जो soya chunks का जो बाइट आता है ना बहुत मज़ेदार लगता है। तो दोस्तों अगर आप वेजिटेरियन हैं तो ये veg kabab बना कर देखिए, आपको बहुत अच्छे लगेंगे। और रेसिपी अच्छी लगी हो दोस्तों, कुछ नई लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिए। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।